नमस्कार, मैं हूं drniteshraj. आज हम बात करेंगे पीएमई के बारे में। पीएमई का मतलब है प्रीमैच्योर इजैकुलेशन, जिसको कि हम हिंदी में बोलते हैं शीघ्रपतन। आप सब बहुत सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर का ये डिमांड था कि मैं एक वीडियो इस पे बनाऊं, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि डेफिनेशन क्या होता है पीएमई का, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन का डेफिनेशन क्या है, कितने तरह का होता है, क्या मैकेनिज्म इन्वॉल्व होता है इजैकुलेशन में, और फाइनली कौन से मेडिसिन, क्या-क्या मेडिकल ट्रीटमेंट है इसका, इसके बारे में हम बातें करेंगे। और भी कुछ ट्रीटमेंट है उस पर थोड़ा बहुत हम नजर डालेंगे, बट हमारा प्राइम फोकस होगा मेडिकल ट्रीटमेंट, जो मेडिसिनल ट्रीटमेंट उस पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कि पीएमई मतलब प्री मैच्योर इजैकुलेशन या हिंदी में जो शीघ्रपतन बोलते हैं, इसको हम अर्ली इजैकुलेशन या रैपिड इजैकुलेशन भी बोल सकते हैं। अगर सिंपली इसका बोला जाए कि एक डेफिनेशन बोला जाए तो सबसे बेस्ट इसका डेफिनेशन रहेगा कि any ejaculation which is occurring sooner than the desired and which is causing distress to one और बोथ ऑफ द पार्टनर्स। मतलब जो होना चाहिए, आपका जो डिजायर लेवल है उससे पहले ही अगर जो है आपका इजैकुलेशन हो जा रहा है और उसके चल कोई भी एक पर्सन, इधर आप या आपके पार्टनर या दोनों लोग अगर इस चीज से काफी बॉदर्ड हैं, काफी एंक्सियस हैं या जो है आप टेंस्ड हैं, तो ये पीएमई का डेफिनेशन में आता है। हालांकि एक आईएसएसएम करके एक है society, international society of sexual medicine, इन्होंने जो डेफिनेशन दिया इसमें तीन चीजों को इन्होंने इंक्लूड किया। इसमें बात आ गई आईईएलटी की। आईईएलटी क्या होता है कि इंट्रावेजाइनल इजैकुलेशन लेटेंसी टाइम, जब जो है सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए जो है पेनिस पेनिट्रेट करता है वेजाइना में, उस समय से जो है ये काउंट करते हैं टाइम और कितने देर तक ये सस्टेन करता है, तो ये आईईएलटी में आता है। तो इस सोसाइटी के हिसाब से जो डेफिनेशन था कि अगर एक मिनट से कम हो रहा है या उससे पहले ही हो जा रहा है, काफी पहले, तो वो आता है प्रीमैच्योर इजैकुलेशन में और इसको हम बोलते हैं लाइफ लॉन्ग प्रीमैच्योर इजैकुलेशन। और दूसरा इसमें बोला गया कि उस पर्सन का, जो भी पर्सन है उसको हम बोलेंगे कि पीएमई है, अगर उसका कंट्रोल नहीं है इजैकुलेशन के ऊपर, he has no control over his ejaculation. और तीसरा बोला गया कि जो भी ये प्रॉब्लम हो रहा है, आईईएलटी काफी डिक्रीज कर गया है, प्रीमैच्योरली जो है इजैकुलेट हो जा रहा है या आपका कंट्रोल नहीं है इजैकुलेशन के ऊपर, और इन सब चीजों के चलते अगर काफी आप या आपके पार्टनर या दोनों लोग अगर काफी टेंस्ड हैं, एंक्सियस हैं, बहुत बॉदर्ड हैं, इसका मतलब है कि ये पीएमई में आता है। अब यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि इस डेफिनेशन को अगर हम सही में अगर हम पूरी अच्छे से इसको अगर एक्सप्लेन करें तो ये भी हो सकता है कि किसी का 30 सेकंड में ही अगर हो जाए, इजैकुलेशन हो जाए और बोथ पार्टनर्स को कोई कंप्लेन नहीं है तो वो पीएमई में नहीं आएगा। और किसी का अगर 30 मिनट भी होता है फिर भी अगर ये काफी बॉदरसम है किसी भी एक पार्टनर के लिए तो वो पीएमई में आ जाएगा। अब हम यहीं पे आपको बता दें कि दो तरह के होते हैं पीएमई। पहला होता है लाइफ लॉन्ग पीएमई, दूसरा होता है एक्वायर्ड पीएमई। लाइफ लॉन्ग मतलब कि जब से जो है पर्सन सेक्सुअल एक्टिविटी में इंडल्ज हुआ तब से ही इसका जो आईईएलटी है कम है या बहुत जल्दी जो है इजैकुलेट हो जा रहा है, that is sooner than the desired. और एक्वायर्ड में होता है कि शुरुआत में इसका ठीक था टाइमिंग, आईईएलटी ठीक था और बाद में जाके ये धीरे धीरे जो है कम होने लगा। पीएमई के जो है मेनली दो कारण होते हैं, पहला होता है बायोलॉजिकल कारण और दूसरा होता है साइकोलॉजिकल कारण। बायोलॉजिकल कारण में जो है क्या क्या हो सकता है, उसमें गोनाड्स का प्रॉब्लम हो सकता है, हार्मोनल लेवल जो है खासकर L H, F S S, prolactin ये सब का जो है एबनॉर्मल लेवल हो सकता है, जेनेटिक्स प्रॉब्लम हो सकता है, थायराइड में खासकर हाइपर थायराइड हो सकता है, ओबेसिटी या अल्कोहल या ड्रग्स, न्यूरोपैथी, बहुत चीज़ हो सकता है। नेक्स्ट है कि साइकोलॉजिकल कारण, तो साइकोलॉजिकल कारण में हो सकता है कि किसी को बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होने लगे, स्ट्रेस हो या फियर होने लगे या गिल्ट होने लगे, तो बहुत सारा कारण है जो मैंने यहाँ दिया है, आप देख सकते हैं। अब हम सीधा जंप करते हैं ट्रीटमेंट के ऊपर। अब बताइए कि ट्रीटमेंट इसका क्या होगा। तो ट्रीटमेंट में जो है सबसे पहले हमको इनिशिएट करना है, ध्यान दीजिएगा। मेन हमारा तीन कंपोनेंट देखा गया है जो इन्वॉल्व होता है। पहला होता है सबसे पहले कि पिनाइल हाइपर सेंसिटिविटी, जो टिप ऑफ द पेनिस होता है वहां बहुत सारे नर्व होते हैं, हाईली इनर्वेटेड एरिया होता है, नर्व्स बहुत ज्यादा होते हैं। तो अगर वो बहुत ज्यादा हाइपर सेंसिटिव होता है तो तुरंत इजैकुलेशन हो जाता है, that is premature ejaculation होता है। तो इस टिप ऑफ द पेनिस को अगर हम सेंसिटिविटी को कम करना है तो हम नंबिंग क्रीम लगाएंगे। कौन सा नंबिंग क्रीम? एनेस्थीसिया वाला जो होता है, एनेस्थेटिक जेल्स लगा सकते हैं। तो एनेस्थेटिक जेल लिडोकेन का आता है या लिडोकेन प्लस प्रिलोकेन का जो है मिक्सचर आता है, तो ये जो है जेल लगाया जाता है just before the thirty minutes before the sexual intercourse ये लगाते हैं। अब हर चीज के अपने फायदे हैं, नुकसान है। हाँ, एक और चीज की जो ये लगाया जाता है जेल, उसके बाद जरूर मेल पार्टनर को कॉन्डम पहनना चाहिए, अदरवाइज जो है ये जो क्रीम है it will be also transported to the female vagina, वहां भी चला जाएगा और उनका वेजाइना भी नंब हो जाएगा। इसीलिए कॉन्डम पहनना जरूरी है इस कंडीशंस में। तो एक तो ये हो गया कि नंबिंग क्रीम आप लगा सकते हैं। अब इसके side effect, obviously side effect होता है, बहुत बार अगर ज्यादा लग गया तो इरिटेशन हो सकता है, या हो सकता है कि काफी ज्यादा सेंसिटिविटी इसकी लॉस हो जाए, एकदम जो है विदाउट सेंसेशन रहे तो फिर जो है there will be no interest in the sexual intercourse. हो सकता है फीमेल पार्टनर को अगर ये ट्रांसमिट हो गया ये क्रीम तो उनका एरिया भी नंब हो जाएगा। इसके बाद आता है कि इसी चीज का और मॉडिफाइड वर्जन, तो अब क्या किया जाए, तो स्प्रे बना दिया जाए, सेम यही चीज रहेगा, या तो लिडोकेन का अलग से स्प्रे भी आता है, प्रोमेसेंट स्प्रे करके आता है या एक्सटेंड स्प्रे करके आता है, या लिडोकेन प्लस प्रिलोकेन का जो है मिक्सचर स्प्रे आता है, वो भी यूज किया जाता है, लिडोनेयर नाम से आता है। मैंने यहाँ दिया है, आप देख सकते हैं कि कैसे यूज किया जाता है। तो ये स्प्रे को जो है आप 3 बार वहां मारा जाता है स्प्रे, और स्पेशली जो है नीचे के तरफ, बीनीथ नीचे, मतलब टिप ऑफ पेनिस के नीचे की तरफ, वेंट्रल सरफेस की तरफ मारा जाता है। वो एरिया ज्यादा सेंसिटिव होता है और उस पर सब कुछ लिखा हुआ है, मैंने भी दिया है ये। तो स्प्रे यूज करने से ये फायदा हो गया कि ये बहुत ज्यादा इसके SideEffects नहीं है, बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब होता नहीं है, तो फीमेल पार्टनर को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। कॉन्डम्स बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड नहीं भी हो सकता है, इसके लिए पहनना जरूरी है या मस्ट है। और तीसरा कि ये मेसी नहीं है, वो जो चिपचिपा या क्रीम जैसा एक फीलिंग आ रहा है ये नहीं है, तो ये भी यूज किया जाता है। और इसको आप hardly 5 to 10 minutes before use किया जाता है, उसके लिए आपको कम से कम 30 मिनट, 20 से 30 मिनट पहले यूज किया जाता है क्रीम को। दूसरा ट्रीटमेंट जो है वो एक्सीडेंटल फाइंडिंग है। एक्सीडेंटल फाइंडिंग इसलिए क्योंकि देखा गया कि जिन लोगों को डिप्रेशन की दवाइयां दी जा रही थी, SSRI ग्रुप की या TCA ग्रुप की, ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट या selective serotonin reuptake inhibitor group की दवाइयां, उनमें देखा जा रहा था कि जो इजैकुलेशन है वो डिलेड हो रहा था। मतलब ये SSRI का साइड इफेक्ट था और इसी साइड इफेक्ट का यूज हमने यहां कर लिया premature ejaculation में। तो बाद में ये पता चला कि जो ब्रेन में जो सेरोटोनिन का लेवल अगर काफी कम जाता है तो बहुत जल्दी इजैकुलेशन होता है, और सेरोटोनिन का लेवल अगर बढ़ जाए तो इजैकुलेशन डिलेड होता है। और ऑब्वियसली ये जो दवाइयां हैं, जो SSRI और TCA जो कि एंटी डिप्रेसेंट है, ब्रेन में सेरोटोनिन के लेवल को ये बढ़ा देती है, उसके चलते आपका जो PME है, that is premature ejaculation, ये डिलेड हो जाता है। तो अब इसमें कैसे हम शुरुआत करें ट्रीटमेंट, तो इसमें भी जो दवाइयां यूज करते हैं एंटी डिप्रेसेंट्स हो, चाहे वो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट हो चाहे वो SSRI हो, इसमें भी दो तरह के होते हैं। एक होते हैं कि ऑन डिमांड, मतलब जरूरत पड़ने पे जब आप जो है एंटिसिपेटेड अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स होने वाला है या प्लान्ड सेक्सुअल इंटरकोर्स है तो उसी समय जो है एक चार घंटा पहले, तीन घंटा पहले आपको लेना होगा, तो ये क्योंकि इसका कंप्लायंस बेटर होता है। और दूसरा है कि लॉन्ग टर्म आप यूज कीजिए, मतलब डेली का डेली आप यूज कीजिए, भले ही आपको डिप्रेशन है या नहीं है या एंग्जाइटी का प्रॉब्लम है या नहीं है। तो इसमें जो है हम लोग मेनली जो यूज किया जाता है, अगर ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स की बात करें तो इसमें क्लोमिप्रामीन यूज किया जाता है, क्लोनिल नाम से आता है। इसका कितना डोज है मैंने ये दिया है। तो फिर वही बात की है तो ये क्लोमिप्रामीन एंटी डिप्रेसेंट, और कैसा एंटी डिप्रेसेंट, तो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट। तो ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स का जो साइड इफेक्ट है, dry mouth, constipation, retention of urine, blurred vision, नर्वसनेस, थोड़ा ट्रेमर, तो ये सब साइड इफेक्ट तो कुछ ना कुछ होता है और इसका मैंने दिया है डिटेल्ड, आप देख सकते हैं। और दूसरा जो यूज किया जाता है बहुत कॉमनली जो है सर्ट्रालिन है और आपका पैरोक्सिटीन है, जो कि सब ये एसएसआरआई में आता है। सिर्फ क्लोमिप्रामिन जो है टीसीए में है, बाकी सब एसएसआरआई में जो आता है सर्ट्रालिन है, एसिटेलोप्राम है, सिटेलोप्राम है, उसके बाद पैरोक्सिटीन है, फ्लुवोक्सामिन है, फ्लॉक्सिटीन है। ओवरऑल जो है एसएसआरआई का साइड इफेक्ट तो आपको पता ही होगा, जैसे कि है काफ़ी थकान होना या नोजिया, जी मचलाना, नर्वसनेस, एंजाइटी, टेंशन, ट्रेमर, ये सब हो सकता है। मतलब ऐसा नहीं है मैं डरा रहा हूँ, ये सब हो सकता है, सब कुछ नहीं होता है। और ये काफ़ी टॉलरेटेड दवा है, बहुत लोग तो डिप्रेशन वाले खाते ही हैं और उतना भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होता है। इसमें भी अगर बोला जाए कि सबसे बेस्ट कौन सा एसएसआरआई है, तो एक स्टडी ईरान में हुई, उसमें देखा गया कि सबसे बेस्ट जो दवाइयाँ उसमें उभर के निकली वो है पैरोक्सिटीन। पैरोक्सिटीन का जो इफिकेसी था और इफेक्ट था वो काफ़ी ज़्यादा था, मतलब बहुत पोटेंट निकला ये, आपके IELT को बढ़ाने में ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसका साइड इफेक्ट भी कम है। उसके बाद जो है सर्ट्रालिन निकला। एक दवा, सिर्फ एक दवा याद रखिएगा, अभी तक जितने भी दवा बता रहा हूं ना, सिर्फ एक ही दवा स्पेशली बनाई गई है किसके लिए, तो प्री मैच्योर इजैकुलेशन के लिए, वो एक एसएसआरआई है और उसका नाम है dapoxetine. Dapoxetine ही एक दवा है जो एसएसआरआई है, जो बनाई गई स्पेशली पीएमई के लिए, प्री मैच्योर इजैकुलेशन के लिए, और यूरोप में, यूके सब में जो है चल रही है काफी। बट एक बात याद रखिएगा, कोई एक भी दवा इसमें से एफडीए अप्रूव नहीं है। एफडीए अप्रूवल अभी किसी भी दवा को नहीं मिला है। हालांकि सब में से एक ही दवा है dapoxetine जो बनाई गई है स्पेशली पीएम। अब dapoxetine के साथ बेनिफिट क्या हुआ कि इसका 30 मिलीग्राम का आता है और 60 मिलीग्राम का आता है। अब dapoxetine के साथ क्या बेनिफिट है कि इसको अगर 1.5 से 3 घंटा पहले लिया जाता है, मतलब ऑन डिमांड लिया जाता है, जरूरत पड़ने पे लिया जाता है, तो इसका कंप्लायंस ऑब्वियसली अच्छा होगा। डेली लोग क्यों खाएगा दवा anti depression, for increasing the performance या फॉर इंक्रीजिंग their IELT, मतलब वो टाइम बढ़ाने के लिए। तो ये ज़्यादा बेटर था, मतलब ये ज़्यादा सूटेबल था पर्सन्स के लिए। तो इसका जो है बहुत ज़्यादा ये चला और ये स्पेशली बनाई ही गई थी पीएमई के लिए, बट हाँ इसको भी अप्रूवल अभी तक नहीं मिला है। अब dapoxetine के साथ एक साइड इफेक्ट है जो ध्यान रखिएगा, dapoxetine बहुत बार है सीजर तक कर सकता है, सीजर, कन्वल्सन, सिंकोप कर सकता है, या आप सडन जो है लॉस ऑफ कॉन्शसनेस हो जाएगा, ट्रेमर या एंजाइटी, ये सब नर्वसनेस कर सकता है। जो भी एसएसआरआई की दवाइयां हैं, हमेशा ये बोली जाएगी आपको कि अगर हार्ट के पेशेंट हैं या बीपी बहुत फ्लक्चुएट करता है तो इसको आप नहीं लेना है। अब dapoxetine के साथ साइड इफेक्ट्स तो था ही, और इसका प्रॉब्लम ये भी था कि ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा था, बाकी सब एसएसआरआई से ये कॉस्टली है। भले ही इसका एक सबसे ज़्यादा बेनिफिट जो सबके ऊपर भारी है, दैट इज ऑन डिमांड. तो ऑन डिमांड अगर हम बात करें कि एसएसआरआई या टीसीए कौन सा दे सकते हैं, तो क्लोमीप्रामीन भी दे सकते हैं ON DEMAND 4 से 6 घंटा पहले, या हम dapoxetine भी दे सकते हैं, बट क्लोमिप्रामीन ON DEMAND उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो है dapoxetine है ON DEMAND, और अगर ओवरऑल डेली लेने की बात किया जाए तो पैरोक्सिटीन इसमें सबसे बेटर है। नेक्स्ट जो दवा जो दी जाती है पीएमई के लिए वो है ट्रामाडोल। तो ट्रामाडोल आप सुने ही होंगे नाम, ये पेन किलर है, ये ओपियोइड पेन किलर है, ओपियोइड रिसेप्टर्स पे काम करता है और ब्रेन में भी इसका रोल है, सेरोटोनिन के लेवल को और नॉरएपिनेफ्रिन के लेवल को ये बढ़ाता है। अब सेरोटोनिन का लेवल बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली जो है आपका इजैकुलेशन डिलेड होगा, तो प्रीमैच्योर इजैकुलेशन में इसका यूज किया जाता है। इसके साथ भी यही वाला सबसे बेस्ट बेनिफिट कि इसको भी हम लोग ON DEMAND ही देते हैं। 50 मिलीग्राम से लेकर 100 मिलीग्राम के बीच में जो है इसका डोज दिया जाता है। 62 मिलीग्राम भी चलता है, 100 मिलीग्राम भी। नेक्स्ट जो होता है पीडीई, फोस्फोडाइस्टरेज 5 इनहिबिटर्स, जिसके अंदर सिल्डेनाफिल, टार्डेनाफिल ये सब जो आता है, जो कि वायग्रा नाम से जो है बहुत काफ़ी फेमस है। तो ये हम इसलिए देते हैं क्योंकि ये भी देखा गया है कि बहुत सारे premature ejaculation जिनका हो रहा है पर्सन्स का, उसमें इरेक्टाइल डिसफंक्शंस भी रहता है। तो अगर इरेक्शन अच्छा नहीं होगा तो ऑब्वियसली जो है पेनिट्रेशन अच्छा नहीं होगा और फिर उसके चलते जो हो सकता है कि आपका premature ejaculation हो। तो अगर किसी भी पर्सन, अगर कोई भी पर्सन डॉक्टर के पास जाता है ना, अगर premature ejaculation लेके, तो उसका जरूर जो है देख लेना होता है कि उनका ये ईडी है कि नहीं, इरेक्टाइल डिसफंक्शंस है कि नहीं। अगर ईडी भी है और पीई है तो इस कंडीशंस में हम कॉम्बिनेशन देंगे दवा। क्या क्या देंगे? पहला ईडी के लिए जो देते हैं फोस्फोडाइस्टरेज 5 इनहिबिटर, सिल्डेनाफिल, टार्डेनाफिल जो भी देंगे, प्लस एसएसआरआई ऐड कर देंगे इसमें। और इनको ऐड करने के बाद और अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलता है पेशेंट्स में, इनका दोनों प्रॉब्लम जो है लगभग सॉल्व हो जाता है। यहीं पे एक ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपने टीसीए या एसएसआरआई, चाहे तो क्लोमिप्रामीन चाहे तो फ्लॉक्सिटीन या पैरोक्सिटीन, आप रेगुलर बेसिस पे लेने लगे for the treatment of premature ejaculation, तो आपको थोड़ा धैर्य रखना होगा, कम से कम 2 से 3 सप्ताह लगेंगे ऑप्टिमम इफेक्ट आने में। ये ना सोचे कि 2 दिन 3 दिन में ही ये आपका आईईएलटी जो है काफ़ी इंक्रीज हो जाएगा, ऐसा नहीं है, 2 टू 3 वीक्स लगता है। और दूसरा कि अगर एक बार आपने ये दवा शुरू की रेगुलर बेसिस पे, बिना डॉक्टर के परमिशन के तो शुरुआत भी नहीं करना है और बंद भी नहीं करना है, क्योंकि सडन अगर स्टॉप करेंगे ना, ये सब एंटी डिप्रेशन दवा है, सडन स्टॉप करेंगे तो आपको क्रेविंग शुरू हो जाएगा और एंग्जाइटी ट्रेमर और ज्यादा बढ़ सकता है। तो इसको स्टॉप भी करना है तो अपने डॉक्टर से सलाह। क्योंकि कोई भी दवा जो है एफडीए अप्रूव्ड नहीं है, तो हम लोग जो भी ये दवा यूज करते हैं इसको बोलते हैं ऑफ लेवल, मतलब ये बना था किसी और चीज के लिए बट यूज किया जा रहा है किसी और चीज में क्योंकि हमको फायदा दिखा है, तो हम बोलते हैं कि ऑफ लेवल यूज किया जा रहा है।
और एक ट्रीटमेंट होता है treatment with alpha blockers. Alpha blockers में आता है आपका, देखे होंगे टैमसुलोसिन या सिलोडोसिन, ये सब का एक बेनिफिट क्या है, ये भी यूज किया जाता है पीएमई में। ये उन पेशेंट्स में यूज किया जाता है जिनका एलयूटीएस है, मतलब लोअर यूरिनरी ट्रैक्ट सिम्टम्स है, या प्रोस्टेट का जो है आप देख रहे हैं हाइपरट्रोफी या प्रोस्टेट काफी बड़ा है, तो या यूरिनरी ट्रैक्ट में हमेशा इन्फेक्शन है, ये सब प्रॉब्लम्स रहता है, तो उन कंडीशंस में ये फायदा करता है ये सिलोडोसिन स्पेशली। जितनी भी स्टडीज हुई तो ये देखा गया कि जो आईईएलटी है, इंट्रावेजाइनल इजैकुलेशन लैटेंसी टाइम जो है, अगर जो डेली ले रहे हैं दवाइयाँ, सपोज अगर वो पैरोक्सिटीन डेली ले रहे हैं, तो ये देखा गया कि इनमें ज़्यादा आईईएलटी बढ़ता है, मतलब इनका जो है जो इजैकुलेशन है ये ज़्यादा डिलेड होता है, मतलब ये ज़्यादा इफेक्टिवली काम करता है, बशर्ते कि जो हम लोग ऑन डिमांड लेते हैं। एक और चीज़ होता है कि किसी को अगर पर्टिकुलर कोई एसएसआरआई से बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है, सपोज किसी का फ्लॉक्सिटीन चलाया गया या किसी को जो है सिटेलोप्राम चलाया गया तो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है, तो एक दूसरे से स्विच किया जा सकता है। लेकिन दो एक साथ एसएसआरआई या एसएसआरआई प्लस टीसीए या दो टीसीए मतलब ट्राइसाइक्लिक एंटीडिप्रेसेंट, ऐसे नहीं दिया जाता है। देना है कोई एक ही दीजिए, हाँ स्विच किया जा सकता है, स्विच करने से कुछ चेंजेज आते हैं, कुछ अंतर आता है, उनका सिम्टम्स में इंप्रूवमेंट होता है। सबसे पहले जो ट्रीटमेंट बताया जाता है वो पीएमई का, उसमें बोला जाता है पहला कि बिहेवियर थेरेपी। अब बिहेवियर थेरेपी में होता है start and stop technique. Start and stop technique क्या है कि इस कंडीशंस पे कि if sex is going on, sexual activity is going on, तो जैसे ही पर्सन को फील होता है कि now it's time ejaculation जो है सेंसेशन मिलने लगता है, जैसे लगा कि इजैकुलेशन होने वाला है, he has to withdraw it, मतलब बाहर निकालना है पेनिस को, then wait for some seconds, let the sensation of this pass, मतलब ये वेन हो जाए, ये चीजें सबसाइड हो, then again reintroduce into vagina, और फिर वो, तो इस तरीके से ये जो है अपना आईएलटी को ये बढ़ाते हैं। दूसरा आता है स्क्वीज टेक्निक। स्क्वीज में फिर वही चीज कि जो जैसे ही फिर वो सेंसेशन ऑफ कि जैसे उनको लगा कि इजैकुलेशन अब होने वाला है, तो उसी समय जो है द पार्टनर जो होता है squeezes the squeezes the tip of the penis, और उस कंडीशंस में फिर क्या है कि आपका जो है इजैकुलेटरी जो रिफ्लक्स है वो कम जाता है, अर्जेंसी अब कम जाएगा, फिर now you have to restart the process again. तो ये है स्क्वीज टेक्निक। एंड थर्ड है कि प्री क्वाइटल मास्टरबेशन, मतलब जो है कि क्वाइटस से पहले जो है एक घंटे पहले या दो घंटे पहले you need to masturbate, so that कि अभी जो अर्ज है सडन इतना जल्दी नहीं होगा, तो चांसेस है कि there will be a delayed जो है आपका इजेकुलेशन, आईएलटी इस टाइम बढ़ सकता है। तो ये सब चीजें बताई जाती है। पेल्विक फ्लोर जो एक्सरसाइज है, कीगल्स एक्सरसाइज है, ये तो बहुत कॉमन है। मुझे लगता है ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much. जय हिंद।